हेलो फ्रेंड्स नमस्कार श्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ट्रिपल सी बाई फेश्ट डिपर उमीद करता हूँ आप से भी बहुत ही अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और सभी अपने घरों पर होंगे क्योंकि इस समय घर से बाहर निकलना बिल्कुल भी ठीक नहीं है कुरोना वारस ने पूरी दुनिया को काफी परिशान किया और इस से बचने का बस यही एक तरीका है कि अभी आप अपने घरों में रहें सोसल डिस्टेंसिंग को बना के रखें लोगों से बिल्कुल भी ना बिलें और ऐसे लोगों को अवेर करने की भी कोसिस करें जो इस चीज को नहीं मार रहें लेकिन सोसल डिस्टेंसिंग और लॉक्टाउन के दौरान जो यह खाली समय आपको मिला है इस समय का आप सद उपयोग कर सकते हैं आप इसको अपने उपयोग मिला सकते हैं और इस चीज को आप भली भात ही जानते हैं कि कैसे आप इसको उपयोग मिला सकते हैं थोड़ा सा अगर आप खुद पर विचार करेंगे कि आप क्या करते हैं तो आप उससे related बहुत सारे ऐसे कारे निकाल सकते हैं जो especially आपके लिए होंगे और जिस पर आप काम कर सकते हैं और उनसे आपको काफी benefit होने वाला है अगर आप मुझे सवाल करते हैं तो मैंने भी इस lockdown के कुछ दिनों को बिल्कुल बेकार निकाल दिया उनमें कुछ भी नही और एक ऐसे project पर काम कर रहा हूं जिससे आप सभी को काफी benefit होने वाला है यह idea मैंने इस lockdown के दौरान ही लगाया कि आखिर इस समय का कैसे उपयोग कर सकते हैं क्योंकि बैसे इस्ट्यूट में जाना होता है और उसके बाद मुझे समय बिल्कुल भी नहीं मिल पाता है बस उस के लिए काफी important भी है और आप quest लगा सकते हैं अभी हम आपको बताने वाले नहीं कि मैं किस चीज़ पर काम कर रहा हूं और क्या है लेकिन आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस project पर हम कारे कर रहे हैं और क्यों वो आपको इतना फादे मंद होगा लेकिन बहुत ही जल जैसे वो कारे खतम होगा तो हम उसको reveal करेंगे और आप तक्सेर करेंगे कि मैं किस चीज़ पर काम कर रहा था और क्या था ठीक है लेकिन हाँ इतना मैं कहता हूं कि उस चीज़ से आपको बहुत benefit होगा और आपके हित में ही वो काम हो रहा है ठीक है और मैं उसको खुद कर रहा और करना भी चाहिए जब आपको समय में ठीक है फिलाल बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स हैं बहुत सारे बच्चों के सवाल भी है और एक पच्ची ने सवाल किया है कि सर ट्रिपल सी का एकजाम कब होगा तो अभी मैं बता दू कि भाई एकजाम के लिए कोई भी नहीं कह सकते हैं ये तो जब अफडेट होगा है ना कोई ना कोई अफडेट आएगा तभी हम आप तक सेयर करेंगे ठीक है जब भी होगा एकजाम होगा लेकिन आप तैयारी करते रहिए और जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं जून मंत के लिए आप फॉर्म भी अप करते हैं तो यहां पर देखेए डाउनोड सर्टिफिकर्ट का आपको एक और चुका है और मैंने एक वीडियो बनाया है जिस में नहीं बताया कि सिग्नेटर को कैसे आप वैलिडेट करते हैं तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं और अगर आपको को दिक्कत आती है सि कर लेंगे और यहां पर देखेंगे 2020 में केवल फरवरी है अभी तो फरवरी वालों का सर्टिफिकर्ट जो है वो आचुका है आप इससे डाउलोड कर सकते हैं कई बच्चों ने सवाल किया कि क्लास कब से शुरूंगे तो आप सभी को बता दें कि अभी 3-4 दिन और क्लास नह जल्द स्टार्ट होने वाले हैं तो जो बैच स्टार्ट होंगे उसका समय हम आपको बता देंगे हलांकि समय बस वही रहेगा जो पुराना समय हमारा साड़ याट वजे का है तो 38 का समय रहेगा लेकिन कब से शुरू होगा यह चीज मैं आपको बता दूगा और किसी भी ब क्मेंट्स उनकर बाट पीच dość में कुछ ऐसे कमेंट मुझे मिले है जिन बच्चों न यह बोला कि सार हम तीन बार इक्जाम दिये हैं और इसके बाद वी फिल ऋ गया है तो जो बच्चा तीन बार यह चारवार एक्जाम दिया उसके बाद है फिल हो गया है थोड़ा सा आप खुद पर विचार करिए कि आखिर क्यों ऐसा हो गया है और आपकी क्या ऐसी कमी रहे गई है जिसके करण आप पास नहीं हो पाए है ठीक है थोड़ा खुद पर सोचिए और फिर उसके बाद जब से नया क्लास बैज शुरू हो आप उस बैज को जोईन करिए और रेगुलर क्लास करिए और जितना चीज आपको पढ़ाने के लिए बोली जाए है ना क्योंकि आप जब पढ़ते हैं तो हम आपको फोर्स नहीं कर सकते हैं बहुत ज़्यादा कि नहीं आपको पढ़ना है बस अगर आप बात मानेंगे तो पढ़ लेंगे नहीं मानेंगे तो नहीं पढ़ेंगे लेकिन बस मैं अपसे रिकुष्ट करूँगा कि ऐसे बच्चे जो ये कहते हैं कि सर हम फेल हो गए हैं तो प्लीज आप थोड़ी सी बात को मानिए और पंदरा बीस मिनट टेस्ट मिनट जो क्लास चलते हैं उनको क्लास को आप देखिए और उनको अच् पढ़ाते हैं उसके बाद उसका टेस्ट भी रखते हैं और टेस्ट भी लेने की कोशिस करते हैं ताकि हम एक आइडिया लगा पाएं कि आप लोग कितना पढ़ते हैं तो वो चीजें सारी चीजें हम लेकर आएंगे आपके सामने और अच्छे से आपको पढ़ाने की कोशि करने में तो बहुत ही जल सारे काम complete होने वाले हैं और class भी आपके शुरू होने वाले हैं तो आपको कोई चिंदा करने की आवर सकता नहीं है class बहुत जल शुरू होंगे और कोई भी फेल नहीं अई होगा सबी पास होंगे ठीक है इस चीज़ को आप नेचिंद रहिए और आप positive mind से अपनी पढ़ाई करिए अच्छी फित तयारी करिए ठीक है कोई भी एगर सवाल है कुछ भी पूछना है तो comment box में पूछ सकते हैं ठीक है और बस आप अभी lockdown का पालन करिए घर में रहिए शुरचित रहिए और अपनी पढ़ाई करते रहिए ठीक है और इस खाली समय का उपयोग अवस्य करें कहीं ना कहीं आप जो भी आपको ठीक लगे वो आप काम कर सकते हैं अपनी recording की आपको क्या करना चाहिए है ना और अगर आप इस समय का उपयोग करते हैं तो यह आपके लिए काफी फादिमन होगा फिलहल आज के लिए बस इतना ही उमिद करता हूँ कि आपको यह पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा और आप सभी से मिलकर मुझी भी काफी अच्छा लगा क्योंकि जब बहुत सारे दुनों से क्लास नहीं हो रहे थी तो आज मैंने सुंचा कि आप से कुछ बातिं की जाएं और इस वीडियो के माध्यम से ही आप से कुछ चल्चा हो गई फिलाहल जल्द आएंगी क्लास लेकर के तब तक लेवाए थैंक्यू धनिवाद गोडिर्मी